दो figures of speech ऐसे हैं जो काफी ज़दा बच्चों confuse करते हैं एक simile है, दुसरा metaphor दोनों ही comparison के लिए use किये जाते हैं और metaphor का ही एक type है simile simile की पहचान यही है कि उसमें comparison के लिए हम दो words as या like का प्रियोग करते हैं और metaphor में हम directly किसी चीज को बता देते हैं ऐसे कि हम कह सकते हैं you are a lion कि तुम सेर हो हलांकि सेर नहीं हो सकता कोई आदमी लेकिन in a sense दोनों में काफी ज़दा similarity को दिखाने के लिए ऐसा बोल दिया जाता है लेकिन simile में ऐसा नहीं होता simile में उसके गुनों की तुलना तो की जाती है लेकिन like या as का प्रयोग के रहता है for example you are as strong as a lion या you are strong like a lion thank you I hope you get it